नमस्कार आपके साथ मैं हूँ साक्षी जोशी सत्यमेव जोयते जस्टिस दीपक गुपता जो की रिटायर्ड सुप्रीम कोड के जज है उन्होंने साफ साफ ये कहा है कि ये जिस टूल किट के आधार पर दिशा रावी को गिरफतार किया गया है और उनके उपर सेडिशन के और नजाने क्या क्या आरोप लगा दिये गए है वो बिल्कुल बेमानी है क्योंकि वो कह रहे हैं कि इस टूल किट में ऐसा कुछ भी नहीं है जो कि हिंसा को भड़काता हुआ नजर आया हो और वो ये भी स्पष्ट करते हैं कि सेडिशन को लेकर सुप्रीम कोट अपने पहले ही 1962 में इस बात को साफ कर चुका है कि सेडिशन तब ही माना जाता है जब किसी भी हरकत से हिंसा भड़काने की गतिविधी देखने को मिलती हैं और इस टूलकिट में ऐसा कुछ भी नहीं है तो देखिए सिर्वही नहीं और भी सीनियर आइडवकेट्स हैं जो कि क्या कहते हैं अब आप समझने के कोशिश कीजिए एक्सपर्ट राए दिशारावी के केस में एक ऐसा टूलकिट जो की फार्मर्स प्रोटेस्ट को सपोर्ट करने के लिए था यानि आंदोलन को सपोर्ट करते हुए था आंदोलन के समर्थन में तो क्या वो गलत हो गया इसलिए ये एक पूरी बहस छिड़ चुकी है दिशारावी की गरफतारी के बाद से कई तरह तरह की इसमें बातचीत सामने आ रहे हैं लेकिन आब आप एक्सपर्ट ओपिनियन समझने की कोशिश कीजिए जस्टिस दीपक गुपता कहते हैं कि यानि कि इस देश के हर नागरिक के पास यह अधिकार होता है कि वो देश की जो चुनी हुई सरकार है उसका विरोध कर सके और वो जो विरोध करें वो शांकति पूर्ण हो यह होना चाहिए यह सारी बाते कब सामने आई एक पैनल डिसकर्शन हो रहा था एंडी टीवी पर जिसको होस्ट कर रहे थे शुनिवासन जैन उनके एडिटर और टूल किट जो यह ग्रेटा ने शेयर किया था आपको पता ही है कि दिशा रावी ने उसी टूल किट को एडिट किया था जिसक कप्र नागरी को किसी भी सरकार को चुनी हुई सरकार का विरोध करने का पूरा अधिकार है वो कहते हैं कि इस टूल किट में मैं ऐसा कुछ चीज है क्या वो कह रहे हैं कि यह हो सकता है कि आप जो आंदोलंकारी हैं जो कि फार्मर्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो कि किसान अपना अंदोलंक कर रहे हैं उनका समर्थन करें या ना करें यह हो सकता है कि आपके विचार उनके साथ सहमत करने वाले या असहमत होने वाले हो लेकिन ये पूरा different matter है, ये एकदमी अलग मुद्दा है, लेकिन ये कह देना कि ये जो toolkit था, ये seditious है, ये राष्टर द्रो करता है, तो कह रहे हैं कि ऐसा कहना मतलब कि आपको कानून की समझ ही नहीं है, और यहीं पर हवाला देते हैं, 1962 में केदारनाथ सिंग वर्सेस टेट बिहार का केस, जहांपर वो कहते हैं कि जो sedition, यानि कि section 124A of the IPC है, उसकी समझ वैदानिक वैदता को अपहल्ड करते हुए, सुप्रीम कोट में ये बाद कही थी, नोट किया था, कि sedition सिर्व तभी माना जा सकता है, जब उसकी वजए से incitement to violence हो, या पर public disorder हुआ हो, जो कि इस केस में, यानि कि दिशारावी के केस में बिल्कुल गायब है, है ही नहीं, ऐसा कुछ भी मामला, वो साथ ही ये भी स्पष्ट करता है कि आखिर ये बताये कि sedition law बनाया किसमें था, एक दम imperialist, colonialist ruler, British Empire ने बनाया था, जो कि पूरे भारत के ओपर राज करना चाहते थे, वो कहते हैं कि उस समय भी इस कानून के बारे में, ये माना जाता था कि बड़ा अपराध है, ये पनिशिबल है, विद लाइफ इंपरिजम्मेंट, यानि कि उम्रकायत की सजा होती थी, पर वो ये भी कहते हैं, जस्टिस दीपक गुपता ये कहते हैं कि मुझे ये लगता कि जो बाल गंगर दर तिलक और महात्मा गांधी के साथ हुआ कि उनके उनके उपर सेडिशन का आरोप लगा के उनको लंबे समय तक जेल के अंदर बंद कर दिया जाता था, मुझे उमीद्धी की समय के साथ, इतने एक्स्पीरिंस के साथ, यहां पर ये कम से कम ख़त्म हो और अगर ख़त्म नहीं होता तो कम से कम टोन डाउन तो हो जाता, कम से कम इसके क्लॉस तो थोड़े से हलके हो जाते, इतने जादे ग्रेव नहीं होते, वो कह रहे है कि मैंने कई सारे केसे देखे हैं, जिसके अंदर क्या होता है, वो खास तौर पर जजजेस के लिए बोल पर जब दी थी, उन्होंने इसी बात को रखा था जो कि हर किसी के केस में होना चाहिए, पर वो ये कह रहे है, जशिस दीपक जुपताय मानते है कि कई केस में देखने को मिलता है कि ये बात को भूली जाते हैं जजजेस और इस टेज में ऐसा लगता है कि आजकल तो ये बेंगलोर से पहले दिल्ली लाना, विदाउट बिंग प्रड्यूस, उसको प्रड्यूस भी नहीं किया गया किसी मैजिस्ट्रेट के सामने बेंगलूरू में ही इसकी पूरी स्रूटिनी करने की ज़रूरत है क्योंकि ये अगर आपकी आलोचना होती है उसको लेकर असहिश जौन जिन्होंने अपने पूरा पोस्ट भी लिखा था फेस्बुक पर और इसी बात को उन्होंने दौराया यहां पर भी है वो ये कहती है कि मैं इस पूरे अरेस्ट को लेकर इन पर्टिकुलर पॉइंट्स को लेकर सबसे ज़ादा कृटिकल हूं पहला तो यह है कि मैं इस तरह से अक्यूज पर्सन को किसी संडे को ही प्रेड्यूस कर देना तो यह है कि बेसिकली आप यह एंशॉर कर रहे हैं कि उसका लीगल राइट पूरी तरह से कॉम्प्रमाइज हो जाया वो यह बोलती है कि क्योंकि बहुत डिफिकल्ट होता है लॉयर्स के लिए वीकें लॉयर्स की बात सुनी वो बात बिल्कुल सही है जो कि अब हर घर में इस डिबेट हो रही है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या इस टूल किट में कुछ भी सेडिशिस था अगर था तो ऐसे नजाने कितने टूल किट चल रहे हैं जो कि अपनी आइडियोलोजी को आग तो आपको किसानों के अंदोलन से दिक्षत है क्या किसान राजद्रोही है इसलिए किसानों का आंदोलन देशविरोधी है और इसलिए उनका समर्थन करने वाला अगर कोई तूलिकुल्कुलद होगा वो देशविरोकी के त्यमेजारइए सोचने की बात है, सोचे लिगा सत्य मेव जयरत है ज्यादे सजादे इस वीडियो को शेर कीजिए कॉमेंट कीजिए, लाइक कीजिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए अपने घर वालों से, अपने रिष्टेदारों से, दोस्तों से भी सब्सक्राइब कराईए क्योंकि सही जानकारी सही, सच, सत्य से जुड़ी हुई सारी खबरें आप तक पहुँचना बहत जरूरी है इस ऐसे दौर में जहां फेक निउस का कुछ ज्यादा ही बूल बाला है